हेलो बच्चों, Gurukul class 10th में आपका स्वागत है। life process में अगला जो टॉपिक है सांस लेना और श्वसन, इसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करेंगे। और क्या है सांस लेना और श्वसन, मतलब सांस लेना मतलब ब्रीथिंग और श्वसन माने Respiration, यह दोनों क्या हैं इनके बारे में हम लोग विस्तृत रूप से जानेंगे। प्रायः श्वसन और सांस लेना दोनों क्रियाओं को समान माना जाता है। कुछ लोग तो दोनों को एक दूसरों दूसरे का पर्यायवाची भी मानते हैं कि दोनों एक ही चीज़ है। क्या आप भी ऐसा मानते हैं? अगर ऐसा नहीं है तो क्या है समझते हैं। तो जनरली में यही आदमी जानता है कि आदमी जो है यहाँ से ऑक्सीजन गैस लेता है, फेफड़ा में आता है और फेफड़ा में आने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड, जो श्वसन क्रिया का फलस्वरूप जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो फेफड़ा में आके जमा हो जाता है, फिर यहाँ से नाक के द्वारा बाहर निकल दिया जाता है। तो यह सब प्रोसेस को अधिकांश लोग जो है श्वसन समझ लेते हैं, लेकिन यह श्वसन नहीं है, इसको हम लोग सांस लेना या ब्रीथिंग कहेंगे। ऑक्सीजन गैस अंदर आया और श्वसन के बाद बना हुआ जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वह फेफड़ा के माध्यम से फिर बाहर जब निकल गया तो इसी का नाम है सांस लेना या श्वासोच्छ्वास या ब्रीथिंग भी कहा गया है। तो चलिए इसका परिभाषा हम लोग ढंग से समझ लेते हैं। परिभाषा से थोड़ा सा पहले और एक चीज़ बात हम लोग जान लेते हैं कि श्वसन जो होता है सभी जंतुओं और पौधों के लिए आवश्यक है, परंतु इन सभी के लिए सांस लेना जरूरी नहीं होता है, क्योंकि बहुत से ऐसे जीव होते हैं जो सांस लेना उन लोग के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन श्वसन करना उन लोग के लिए बहुत ज़रूरी है। अतः यह कह सकते हैं कि सभी जीवधारी श्वसन करते हैं, परंतु उनमें से सभी सांस नहीं लेते हैं। ठीक है, क्योंकि सांस लेना जो है श्वसन का एक भाग है, लेकिन जीवों के लिए क्या है, यह बहुत ही ज़रूरी है और प्राथमिक भाग है। जैसे पेड़ पौधा है, अमीबा है, केचुआ है, जोंक है, श्वसन तो करते हैं लेकिन सांस नहीं लेते हैं। उसी तरह से मेढक है, छिपकली है, पक्षी है, जितने भी बड़े-बड़े जानवर हैं, यहाँ तक कि मनुष्य भी हैं, यह श्वसन करते हैं और सांस लेने का भी प्रोसेस इसमें होता है। लेकिन कुछ जीव के बारे में जो बताएं, जैसे पेड़ पौधा, अमीबा, केचुआ, यह सब क्या है, सांस नहीं लेता है, केवल श्वसन क्रिया करता है।
तो चलिए इसका अब हम सांस लेना या श्वसन क्या है इसका परिभाषा के रूप में समझ लेते हैं। तो देखिए, सांस लेना एक यांत्रिक प्रक्रम है जिसमें जीवधारी वातावरण से ऑक्सीजन शरीर के भीतर फेफड़ा में लेता है और श्वसन के बाद बनी CO2 गैस वातावरण में फिर से लौटा दी जाती है। तो इसी प्रक्रिया का नाम है सांस लेना। ठीक है, इसको इंग्लिश में दी जाते हैं डिफिनीशन, तो इसका इंग्लिश में डिफिनीशन यह है, the mechanical process of intake of air. Air means air में बहुत से हवा होते हैं, एयर में केवल ऑक्सीजन ही नहीं होता है। जानते हैं कि एयर में 78% नाइट्रोजन है, 21% लगभग ऑक्सीजन है और बाकी कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी है और भी जलवाष्प सब रहते हैं। तो वह सभी जो है आ जाते हैं into lungs and throwing out of CO2 is called breathing. अब क्या है कि इसमें से जो गैस हम लोग लेते हैं उन गैसों में से नाइट्रोजन तो हम लोग 78% लेते हैं और फिर जो है, क्योंकि जब हवा लेते हैं तो नाक के थ्रू जो है सभी गैस पहुंच जाता है। इसलिए कि इसमें हवा में अगर केवल ऑक्सीजन गैस आता है अंदर, ऐसा नहीं है, सभी गैस वायुमंडल में जितने भी गैस हैं सभी गैस यहाँ फेफड़ा में आ जाते हैं। लेकिन बहुत से गैस जो है फेफड़ा के द्वारा फिर यहाँ रक्त के द्वारा शरीर में ऑक्सीजन गैस केवल जाता है और बाकी जो चीज़ है गैस जैसे नाइट्रोजन है और भी हैं वह यहीं से रिटर्न होकर बाहर आ जाता है। तो यही इसके बारे में बोल रहे हैं कि नाइट्रोजन जो है 78% लिया जाता है, नाक के अंदर से जाता है फेफड़ा तक, लेकिन वहाँ से फिर 78% फिर बाहर निकल जाता है। मतलब इसका शरीर में नाइट्रोजन का कोई यूज नहीं होता है। वाइट एटमॉस्फेयर में जानते हैं कि 21% ऑक्सीजन है, लेकिन 21% में केवल 17% ही ऑक्सीजन फिर बाहर छोड़ दिया जाता है और बाकी जो है 4% वह अधिकांश जो है रेस्पिरे-, Respiration में या ऊर्जा निर्माण में ज़्यादा यूज हो जाता है। उसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में कितना है, 0.03% के अप्रॉक्स है, लेकिन कार-, श्वसन क्रिया के फलस्वरूप जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और नाक से जब फिर बाहर फेफड़ा के थ्रू नाक से बाहर निकाल दिया जाता है तो वह 4% के लगभग रहता है। और उस तरह से थोड़ा बहुत सांस लेने में जलवाष्प भी होते हैं जो अपरिवर्तनीय होते हैं, इसका परसेंटेज फिक्स नहीं है, कम बेसी यह होते रहता है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग गैस लेते हैं और छोड़ते हैं। तो यह आपका श्वसन के बारे में हम लोग जान गए, सॉरी श्वसन कर रहे हैं, सांस लेने के बारे में हम लोग समझ गए हैं। अब हम लोग श्वसन के बारे में जानेंगे। अब हम लोग श्वसन के बारे में जानते हैं, Respiration क्या है। तो हम लोग तो ऐसे अभी बताया कि ऑक्सीजन गैस लेना और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल देना, सांस लेना ब्रीथिंग है। लेकिन इस प्रोसेस के फलस्वरूप जो सेल के अंदर और सेल के अंदर में भी खास करके माइटोकॉन्ड्रिया में ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है और ऑक्सीडेशन होने के बाद उसमें बना हुआ जो सी ओ टू गैस होता है उसको फिर बाहर फेफड़ा में भेज दिया जाता है रक्त के माध्यम से और उसको बाहर निकल जाता है। लेकिन इस क्रिया के फलस्वरूप ऊर्जा का भी निर्माण होता है। ठीक है, ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन में है ना कार्बन डाइऑक्साइड भी बनता है, कुछ जल भी बनते हैं और अड़तीस ए टी पी ऊर्जा भी उत्पन्न होता है। तो यह ऊर्जा जो बनता है इन सभी क्रियाओं को मिला दीजिएगा तो श्वसन कहला जाता है। तो श्वसन में क्या होता है कि पहले यहाँ नाक के द्वारा ऑक्सीजन फेफड़ा में आता है और फेफड़ा के अंदर देखिए इस तरह से कूपिका होता है जिसको एल्वोली कहा जाता है। ठीक है, इसके फेफड़ा के अंदर आया और आने के बाद यहाँ पर क्या है, बेलून लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको एल्वोली कूपिका कहा जाता है। इसके अंदर जो है वह सब ऑक्सीजन जमा हो जाता है और फिर यहाँ ज़रूरत के अनुसार रक्त के माध्यम से देखिए यह कूपिका है, इस कूपिका में फिर जैसा ज़रूरत होता है शरीर की कोशिका में उसके अनुसार यहाँ से रक्त के माध्यम से क्या होता है, फेफड़ा में भेज दिया जाता है। फेफड़ा के माध्यम से फिर है ना फेफड़ा में जाता है, फेफड़ा से हृदय होते हुए है ना रक्त शरीर के विभिन्न कोशिकाओं में पहुंचा दिया जाता है ऑक्सीजन को। तो यह प्रक्रिया जो है यहाँ पर ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है ग्लूकोज का, तो यह ऑक्सीडेशन में ठीक है ऊर्जा जब बनता है तो यही श्वसन के अंतर्गत आ जाता है। तब इसका परिभाषा को हम लोग थोड़ा सा अच्छा से समझ लेते हैं। तो श्वसन का कहता है कि वह जैविक रासायनिक प्रक्रम है। जैविक रासायनिक प्रक्रम का मतलब बायोकेमिकल प्रोसेस है। ठीक है, जीवों के अंदर ही एक तरह का रासायनिक प्रक्रिया होता है। ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रहा है, मतलब एक नया पदार्थ बन जा रहा है, तो यह रासायनिक प्रोसेस हो जाता है। तो वह जैविक रासायनिक प्रक्रम जिसमें कार्बनिक पदार्थों के, और कार्बनिक पदार्थ में कौन चीज, ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बनिक पदार्थों के चरणबद्ध ऑक्सीकरण के फलस्वरूप ऊर्जा मुक्त होती है और कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनते हैं, उसे श्वसन कहते हैं। अब इसको इंग्लिश में भी चाहिएगा तो देख सकते हैं, release of energy through step wise degradation of the organic substance means glucose and produce of C O two and water inside living cell is called respiration. अब ये Respiration में रिएक्शन कैसे होता है, इस रिएक्शन को समझ लेते हैं हम लोग। श्वसन का समीकरण देख लेते हैं क्योंकि यह बायोकेमिकल प्रोसेस है। तो देखिए ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है, तो ग्लूकोज मतलब क्या, C six H twelve O six, यह ग्लूकोज है।
ठीक है। और ये ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। और ऑक्सीडेशन होना, यह प्रोसेस बहुत आपको शॉर्ट में रिएक्शन ही है, लेकिन यह जीवों के सेल के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बहुत लंबा प्रोसेस है। हम तो डायरेक्ट ग्लूकोज दिखा दे रहे हैं, क्योंकि ग्लूकोज के बाद फिर जो है पायरुवेट बनता है, और पायरुवेट के बाद फिर बहुत से प्रोसेस होने के बाद तब ऑक्स कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है और अड़तीस एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। तो वह पूरा स्टेप को हम एक्सप्लेन करेंगे इसके बाद टॉपिक में। तो चलिए पहले ग्लूकोज है या ऑक्सीजन है, और हम लोग जानते हैं कि इस प्रोसेस में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड, जल और अड़तीस एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। ठीक है, पहला प्रोसेस में दो एटीपी एनर्जी प्राप्त होता है और दूसरा प्रोसेस जो होता है, जिसको पहला प्रोसेस को ग्लाइकोलाइसिस कहा जाता है और सेकंड प्रोसेस को क्रेब्स साइकिल कहा जाता है। वो दोनों प्रोसेस के बारे में आपको हम आगे टॉपिक में समझाएंगे, इसी टॉपिक में आगे जा कर के। और इस तरह से मिला करके अड़तीस एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। ठीक है, हम लोग को बॉडी में जो एनर्जी होता है वो एटीपी में होता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट कहा जाता है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए इसको समीकरण को बैलेंस करके कार्बन देखिए यहाँ छः गो है, यहाँ कार्बन एक गो है, तो यहाँ आगे लगा दीजिए छः गो हो गया। यहाँ हाइड्रोजन देखिए बारह गो है, यहाँ हाइड्रोजन दो गो है, आगे छः लगा दीजिए तो छः दूनी बारह हो जाएगा। अब ऑक्सीजन देख लीजिए कितना हुआ, छः दूनी के बारह यहाँ ऑक्सीजन है और छः अठारह हो गया, जिसमें से छः गो ऑक्सीजन यहाँ है और बारह गो अठारह गो था इधर, एटीन गो था इधर, एटीन गो में से छः गो हो गया, बारह गो आ चाहिए तो छः लगा दीजिएगा तो छः दूनी के बारह ऑक्सीजन हो गया। इस तरह से श्वसन का जो रिएक्शन है वो आपका कंप्लीट हो गया। तो यह शॉर्ट है, लेकिन इसमें बहुत से प्रोसेस है जो आगे जाके हम लोग समझेंगे। अब हम लोग जो है एक नया टॉपिक, अब इसके बाद जो है कि श्वसन और सांस लेना दोनों में अंतर क्या है इसको समझते हैं। तो सांस लेना, ब्रीथिंग, श्वसन, Respiration दोनों में क्या डिफरेंस है इसे समझ लेते हैं। तो हमें वो तुरंत परिभाषा में पढ़े थे कि श्वसन जो है, सांस लेना जो है यांत्रिक प्रक्रम है, it is a mechanical process है। और श्वसन क्या है, यह जैव रासायनिक प्रक्रम है, it is a biological biochemical process है। यह पहला डिफरेंस है। दूसरा क्या है, यह श्वसन तंत्र में होता है, it occurs in the respiratory system. और यह क्या होता है, यह कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, इसलिए it occurs in mitochondria of cell हो गया। तो यह इसका दूसरा डिफरेंस हो गया। तीसरा डिफरेंस क्या है कि यह ऊर्जा उत्पन्न नहीं करता है, माने it does not release energy. यहाँ पर ऊर्जा का निर्माण नहीं होता है, क्योंकि श्वसन का ऊपर ऊपर वाला लास्ट प्रोसेस, श्वसन क्रिया में ऊर्जा मुक्त होता है, सांस लेने में नहीं, क्योंकि सांस लेने में ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ देते हैं। और इसमें क्या है कि यह ऊर्जा उत्पन्न करता है, मतलब इट रिलीज एनर्जी. तो इस तरह से श्वसन और सांस लेने में जो डिफरेंस है उसको हम लोग समझ गए।
अब हम लोग क्या करते हैं इसके बाद, तो श्वसन के जो है दो प्रकार होते हैं और इन दो प्रकारों में से जो पहला जो प्रकार है वह वायवीय श्वसन है, जिसको ऑक्सी श्वसन भी कहा जाता है, एरोबिक Respiration, क्योंकि यह क्रिया जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है। और कुछ कुछ जीवों में क्या होता है, ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में भी श्वसन क्रिया होता है, तो उसको कहा जाता है अवायवीय श्वसन, अनएरोबिक Respiration. तो इन दोनों के बारे में हम लोग अभी विस्तृत रूप से जानेंगे। चलिए पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन, एरोबिक Respiration के बारे में। लेकिन इससे पढ़ने से क्या होगा कि थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा, क्योंकि श्वसन क्रिया में पहले अवायवीय श्वसन के प्रोसेस होते हैं और उसके बाद वायवीय श्वसन का प्रोसेस होता है, इसलिए ऊपर से न करके अवायवीय से आपको हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यह क्रिया के बाद ही यह क्रिया संपन्न होता है। तो चलिए हम लोग अवायवीय श्वसन से स्टार्ट करते हैं, अनएरोबिक Respiration से। तो अवायवीय श्वसन में क्या होता है कि अवायवीय श्वसन में जटिल रासायनिक प्रक्रियाओं की श्रृंखला द्वारा ग्लूकोज का, ग्लूकोज मीन्स C six H twelve O six, यही ग्लूकोज है जिसको स्टार्च भी कह सकते हैं, इसी का भाग है। तो ग्लूकोज का आंशिक विखंडन होता है और यह रासायनिक क्रिया जो है ग्लूकोज का अवायवीय में ग्लूकोज का होता है और यह क्रिया जो है जीव द्रव्य के अंदर होता है। कहाँ पर हो रहा है यह क्रिया? जीव द्रव्य के अंदर होता है, जिसको साइटोप्लाज्म कहते हैं, यहीं पर संपन्न होता है तथा इसमें बारह एंजाइम भाग लेते हैं। यह जो क्रिया होता है इस क्रिया में कम बारह गो एंजाइम भाग लेते हैं और भाग लेने के बाद ग्लूकोज का आंशिक विखंडन जो है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, इसीलिए इसको अवायवीय श्वसन या अनएरोबिक Respiration कहा जाता है। इस चरण के अंत में क्या होता है, यह जो जीव द्रव के अंतर में जब एंजाइम जो है या ग्लूकोज है, ग्लूकोज को, ठीक है, पायरुवेट कह सकते हैं, पायरुवेटिक या पायरुविक अम्ल कहिए, एक ही बात है, एसिड कहिए। तो जीव द्रव में क्या होता है कि ग्लूकोज का पायरुविक एसिड में या पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन यह कन्वर्ट होने का प्रोसेस इतना आसान नहीं है। तो यहाँ से यहाँ तक बनने का जो प्रोसेस है इसका नाम है ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस है। ग्लाइकोलाइसिस का अर्थ होता ही है शर्करा का, ग्लूकोज का विखंडन। तो इस जो प्रक्रिया होता है ग्लूकोज का पायरुविक एसिड में जब बदलता है तो इस बदलने में क्या होता है कि चार एटीपी एनर्जी मुक्त होता है, जिसमें दो एटीपी जो है एनर्जी इस प्रोसेस के कंप्लीट होने में ही समाप्त हो जाता है और दो एटीपी जो है एनर्जी वह लाभ के रूप में इसमें बच जाता है, जो जैविक क्रियाओं में या शुद्ध लाभ के रूप में प्राप्त होता है और इस तरह से आगे क्रिया में काम आता है। तो यहाँ पर जो है चार एटीपी में से दो एटीपी एनर्जी बच पाता है, दो एटीपी एनर्जी जो है जैविक क्रियाओं इस प्रोसेस होने में ही संपन्न हो जाता है, समाप्त संपन्न हो जाता है। और उसके बाद जो यह पायरुविक एसिड बना, पायरुविक एसिड, वह पायरुविक एसिड और आगे जब प्रोसेस होता है तो इस प्रोसेस के फलस्वरूप लास्ट में इथाइल अल्कोहल, जिसको सिस इथाइल अल्कोहल और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त करता है और इसके फलस्वरूप दो एटीपी ही एनर्जी प्राप्त होता है। तो इथाइल अल्कोहल बनता है क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ अनुपस्थित है, ऑक्सीजन का यहाँ अभाव है, इसीलिए ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं हो पाता है। अवांशिक के चलते पायरुविक एसिड और पायरुविक एसिड के बाद इथाइल अल्कोहल का फर्मोस इथाइल अल्कोहल का निर्माण हो जाता है। तो यह है अवायवीय श्वसन। अब इसका ढंग से परिभाषा समझ लेते हैं। तो इसका परिभाषा, श्वसन की वह प्रक्रिया जिसमें ग्लूकोज का ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में निम्नीकरण के फलस्वरूप एथिल अल्कोहल तथा CO2 बनता है एवं 2 एटीपी ऊर्जा मुक्त होता है, तो उसी को अवायवीय श्वसन कहा जाता है। उसे क्या कहेंगे? उसे अवायवीय श्वसन कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से अवायवीय श्वसन है, जिसके बारे में भी तुरंत हम समझाएं कि ग्लूकोज है C C H two L O six, ये ग्लूकोज जो है जीव द्रव्य के अंदर, यह कहाँ पर प्रोसेस हो रहा है? जीव द्रव साइटोप्लाज्म के अंदर। तो यहाँ ग्लूकोज जो है पायरुवेट होता है या पायरुविक एसिड भी इसको कह सकते हैं। तो यहाँ छः कार्बन वाला जो ग्लूकोज था वह टूट करके तीन कार्बन वाला पायरुवेट या पायरुविक एसिड में बन जाता है और इसके फलस्वरूप चार गो हाइड्रोजन भी मुक्त होता है। तो यहाँ पायरुवेट बन जाता है या पायरुविक एसिड कहिएगा। और फिर यह पायरुविक एसिड जो है ऑक्सीजन के अभाव के चलते यह फिर इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है। और बताएं कि इस प्रक्रिया के फलस्वरूप चार एटीपी एनर्जी मुक्त होता है, लेकिन दो एटीपी जो एनर्जी होता है इस प्रोसेस में ही समाप्त हो जाता है और दो एटीपी ही एनर्जी यहाँ शुद्ध लाभ के रूप में प्राप्त होता है। तो इस तरह से ऑक्सीजन के अभाव में यह अवायवीय श्वसन की क्रिया संपन्न हो जाती है। अब इसको इंग्लिश में डिफिनीशन देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, the process of respiration in which glucose is incompletely broke broken down by yeast in the absence of oxygen to form ethanol and CO2 and 2 ATP energy is released is called anaerobic respiration. तो इसका रिएक्शन ऊपर ही समझा दिए हैं, नीचे भी रिएक्शन वही चीज़ को दिया हुआ है। और कभी-कभी कुछ कुछ जीवों में lack of oxygen, lack of oxygen का मतलब क्या हुआ, ऑक्सीजन का अभाव। कोई कोई कुछ कुछ जीवों में होता है, खास करके अवायवीय श्वसन जो है गूदेदार फलों में हो गया, कुछ छोटे छोटे जो कवक हो गए, ऐसे ऐसे जीवाणु हो गए, वैसे में यह होता है। और लेक ऑफ ऑक्सीजन है इसके अंतर्गत ही आता है, यह भी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, लेकिन खास करके हम लोग जैसे जीवों में होता है। तो लेक ऑफ ऑक्सीजन में क्या होता है से समझ लीजिए थोड़ा सा, ठीक है, कि जब मनुष्य को अधिक ऊर्जा की ज़रूरत होती है, अधिक ऊर्जा कब चाहिए, जब हम लोग कोई कोई काम भारी कर देते हैं तो हाँफने लगते हैं, तो उस समय में अधिक मात्रा में क्या होता है, ऊर्जा ऑक्सीजन अंदर चाहिए। या दौड़ते हैं तो दौड़ने के बाद कुछ देर दौड़ने के बाद क्या होता है, तेज़ी से सांस चलना शुरू हो जाता है, मतलब उस समय भी श्वसन क्रिया के लिए और ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए अधिक मात्रा में एनर्जी चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, लेकिन उस समय ऑक्सीजन की कमी रहता है शरीर में, तो वही है लेक ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की कमी रहने पर, अपर्याप्त मात्रा में रहने पर, तो उतनी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए जो आवश्यक ऑक्सीजन है वह नहीं मिल पाता है। तब ऑक्सीजन की कमी से ऊतकों में ग्लूकोज के निम्नीकरण से, ग्लूकोज क्या होता है, ग्लूकोज का पायरुविक एसिड में बन जाता है, और लेकिन पायरुविक एसिड में बनने के बाद इस ऑक्सीजन के अभाव के चलते यह लैक्टिक अम्ल बन जाता है जो मांसपेशियों में जमा हो जाता है। इससे थकान की अनुभूति होती है और ऐसा प्रायः जो है बिना आराम किए अधिक काम करने से ऐसे होता है या दौड़ने से होता है। लेकिन जब वही थोड़ा सा हम लोग आराम कर लेते हैं तो आराम करने के बाद यही जो लैक्टिक एसिड है वह लैक्टिक एसिड पुनः ऑक्सीकृत हो जाता है और ऑक्सीकृत होकर के कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मुक्त करता है और उस स्थिति में इसका पूरा ऑक्सीकरण हो जाता है और थकान जो है हम लोग का शरीर का दूर हो जाता है। तो कभी-कभी ऑक्सीजन की कमी में भी, ऑक्सीजन का अभाव कमी में जितना चाहिए उससे कम मात्रा में ऑक्सीजन में ग्लूकोज जो है कभी-कभी लैक्टिक एसिड में भी बन जाता है और इसी के चलते हम लोग को मांसपेशियों में दर्द महसूस होता है। तो चलिए अब इसका दूसरा जो प्रकार है श्वसन का उसको समझ लेते हैं। वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन, एरोबिक Respiration, इसके बारे में हम लोग तुरंत अभी समझ चुके हैं, ठीक है, कि यह क्या है। यह वायवीय मतलब लग ही रहा है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में यह क्रिया होती है।
तो इस क्रिया में क्या होता है कि अनगिनत एंजाइमों के प्रभाव में कोशिकाओं की जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है वहाँ पर यह क्रिया संपन्न होता है। और इस क्रिया के फलस्वरूप जो बना हुआ जो पायरुविक पायरुवेट होता है या पायरुविक एसिड जो होता है, वह पायरुविक एसिड जो है विभिन्न चरणों में उसका ऑक्सीकरण होता है और ऑक्सीकरण होने के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है और यहाँ पर 36 एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। और यह जो 36 एटीपी है से और पायरुवेट अम्ल पास यहाँ जो रहता है से यह दोनों को मिला दीजिएगा तो 38 एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। यदि इसको रिएक्शन को देखिएगा तो ध्यान से नीचे देख लीजिए कि यहाँ पर ग्लूकोज है, पायरुवेट एसिड बना है, टू एटीपी एनर्जी हुआ, चार में से बोल चुके हैं कि दो एटीपी होता है, बाकी जो एनर्जी होता है वो अन्य क्रियाओं में यूज हो जाता है। पायरुवेट जो है फिर आगे जा कर के यह जो है ऑक्सीजन से इसका ऑक्सी, ऑक्सीजन की उपस्थिति में इसका ऑक्सीडेशन होता है और होकर के कार्बन डाइऑक्साइड जल और 36 एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। तो यह 36 एटीपी और यह दो एटीपी दोनों को मिला दीजिएगा तो 38 एटीपी होता है। तो इस तरह से पूरा प्रोसेस को एक बार सीधा में दिखा दिया गया है। Glucose plus oxygen carbon dioxide और जल बना और दो और छत्तीस मिलकर के अड़तीस एटीपी एनर्जी होता है। तो इसका तो आप परिभाषा के रूप में हम लोग बढ़िया से समझ लेते हैं, परिभाषा देख लेते हैं कि कैसे परिभाषा नोट्स के लिए। श्वसन की वह प्रक्रिया जिसमें ग्लूकोज का ऑक्सीजन की उपस्थिति में पूर्ण ऑक्सीकरण के फलस्वरूप CO2 एवं जल बनते हैं तथा 38 एटीपी ऊर्जा मुक्त होती है, उसी को हम लोग कहेंगे वायवीय श्वसन। इसको इंग्लिश में कह सकते हैं the process of respiration in which glucose is completely broke down by the oxygen to form CO2, oxygen to form CO2 and water and 38 ATP energy is released is called aerobic respiration. तो इस तरह से एरोबिक Respiration को भी हम लोग समझ गए, वायवीय श्वसन। तो श्वसन का जो दो प्रकार था यह भी समझ गए। अभी दोनों के बारे में हम थोड़ा सा अंतर भी हम लोग समझते हैं कि क्या है दोनों में अंतर। तो ये दोनों का परिभाषा हम लोग पढ़ चुके हैं, वायवीय और अवायवीय श्वसन में के परिभाषा इनमें अंतर समझते हैं, एरोबिक Respiration और अनएरोबिक Respiration में डिफरेंस। तो पहला अंतर है कि ऐसे वायवीय मतलब बता चुके थे पहले ही कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, take place in presence of oxygen, और यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है माने take place in absence of oxygen. तो यह आपका पहला डिफरेंस था। दूसरा डिफरेंस क्या है से देख लीजिए, इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, इसमें ग्लूकोज जो है कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, ठीक है, तो इसलिए complete break down of glucose occurs in it. और इसमें क्या होता है, इसमें ग्लूकोज का अपूर्ण विखंडन, अपूर्ण मतलब कंप्लीट इन पार्टियली कहिए, ठीक है, तो इसमें ग्लूकोज का अपूर्ण या पूर्ण विखंडन नहीं होता है या पूर्ण विखंडन होता है, इसको कर सकते हैं partially break down of glucose occur in it. ठीक है, या अंग्रेजी में भी इसका डिफरेंस देख लिए तो दो गो डिफरेंस हो गया। तीसरा डिफरेंस क्या कहता है कि इसमें CO2 और जल बनता है। हम लोग रिएक्शन देख चुके हैं वायवे का, ठीक है, वायवे का देख चुके हैं कि इसमें जो है CO2 और जल बनता है, end product are CO2 and water. लेकिन इसमें हम लोग क्या कहते हैं कि ऑक्सीजन का अभाव के चलते ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता है, जिसके चलते इसमें क्या है, इसमें इथाइल अल्कोहल या लेटिक अम्ल बताए थे कि जब दौड़ते हैं या कोई भारी काम कर देते हैं तो ऑक्सीजन खूब चाहिए, नहीं मिल पाता है मांसपेशियों में, तब उस समय लेटिक अम्ल बन जाता है। तो इसमें इथाइल अल्कोहल या लेटिक अम्ल बनता है। इन प्रोडक्ट में भी इथेनॉल या लेटिक एसिड होता है। अब इसमें एनर्जी कितना मुक्त होता है, तो इसको भी हम लोग समझ चुके थे कि इसमें अड़तीस एटीपी ऊर्जा मुक्त होता है, 38 एटीपी एनर्जी इज रिलीज, और इसमें 2 एटीपी ऊर्जा मुक्त होता है, 2 एटीपी एनर्जी इज रिलीज। तो इस तरह से श्वसन का परिभाषा और श्वसन के जो दोनों प्रकार हैं उसको भी हम लोग समझ चुके हैं। अब सोचिए कि इसको पथवे के रूप में कैसे दिखा सकते हैं श्वसन को ग्लूकोज का। अब देखिए विभिन्न पथों द्वारा ग्लूकोज का विखंडन एक पथवे के रूप में जो हम लोग अभी पढ़े जितना, उसको एक पथवे के रूप में कैसे दिखा सकते हैं इसके बारे में देख रहे हैं। NCERT बुक में इसका जिक्र है। तो difference way in which glucose is oxidize, कैसे ऑक्सीडाइज हो जाता है उसको देखिए। तो हम लोग जानते हैं कि ग्लूकोज का साइटोप्लाज्म में, कोशिका द्रव में पायरुवेट या पायरुविक एसिड में बदल जाता है, 3 कार्बन वाला यह यौगिक है। और जब पायरुवेट बन जाता है तो उसके बाद यहाँ पर जो है अलग-अलग प्रोसेस, तीन तरह का कंडीशन आ जाता है। तो चलिए इन तीनों कंडीशन कैसे कैसे होता है इसका विस्तृत रूप से हम आपको समझाते हैं। तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि ग्लूकोज जो होता है वह साइटोप्लाज्म में, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया का जो सेल का जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म में क्या होता है कि यह पहले पायरुवेट में बदल बदल जाता है। या पायरुविक एसिड भी कह सकते हैं, ठीक है। जब पायरुवेट में बदल जाता है तो पायरुवेट में बदलने के बाद अब देखिए क्या हो जाता है, पायरुवेट, और जब पायरुवेट में बदल जाता है तो इसके बाद यह यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर यह सब प्रोसेस होता है, ठीक है। साइटोप्लाज्म के अंदर पायरुवेट बन गया, पायरुवेट बनने के बाद यह जो है अब माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ तीन तरह का कंडीशन आ जाता है। पहला कंडीशन अलग है, दूसरा कंडीशन अलग है और तीसरा कंडीशन अलग है। तो पहला जो कंडीशन है, ये कंडीशन में क्या होता है से समझिए। तो इसमें क्या होता है कि तीन यदि ऑक्सीजन की उपस्थिति, यदि ऑक्सीजन उपस्थित रहता है तो उस स्थिति में पायरुवेट एसिड जो होता है, पायरुवेट, पायरुवेट कहिए या पायरुविक एसिड कहिए, यह कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जल में टूट जाता है और यहाँ पर 38 एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। तो यह वो एक पथवे है। और एक है ऑक्सीजन का अभाव, ऑक्सीजन तो है लेकिन कम मात्रा में है, तो उस स्थिति में यहाँ पर क्या हो जाता है, मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड बन जाता है और थोड़ा बहुत एनर्जी भी निकल उत्पन्न होता है। तो यह आपका दूसरा पथवे में हो जाता है। लेकिन जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होगा, ऑक्सीजन रहबे नहीं करेगा, ठीक है के जैसे महुआ ये सब जो सड़ा करके शराब बनाया जाता है वह इसी में होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में वहाँ प्रोसेस होता है। तो वहाँ पर जो है महुआ जो हुआ और भी कोई फल हुआ उसको सड़ा करके जो शराब बनता है, या चावल को सड़ा करके जो हड़िया बनता है, यह सब क्या है, मादक पदार्थ है और यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उसको ऐसा किया जाता है। तो यहाँ पर भी क्या होता है, यह इथेनॉल बनता है, इथेनॉल और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। इथेनॉल का क्या फॉर्मूला था, C two H five O H, यही इथेनॉल है। तो यही इथेनॉल बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और साथ में इसमें दो एटीपी एनर्जी मुक्त होता है। तो यह है पथवे ग्लूकोज का। ग्लूकोज पहले साइटोप्लाज्म में पायरुवेट बन गया, पायरुवेट जो है के लिए तीन कंडीशन हो गया, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सी ओ टू, वाटर और अड़तीस पी एनर्जी। ऑक्सीजन के अभाव में ऑक्सीजन है लेकिन कम मात्रा में है तो लैक्टिक एसिड और एनर्जी मुक्त हुआ। अब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, ऑक्सीजन एब्सेंट है तो उस स्थिति में इथेनॉल माने इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होने के चलते दो ही एटीपी एनर्जी मुक्त होता है, ठीक है। तो यह पथवे भी आपका कंप्लीट हो गया। अगला टॉपिक में अब समझिएगा कि अगला टॉपिक जो है Respiration के मैकेनिज्म के बारे में समझेंगे।
मानव में श्वसन क्रिया विधि पढ़ने वाले हैं। तो मानव में श्वसन क्रिया विधि मतलब mechanism of respiration in human, किस तरह से यह प्रोसेस होता है श्वसन क्रिया, इसके बारे में जानते हैं। तो मानव में जो श्वसन क्रिया होता है यह दो चरणों में संपन्न होता है, ठीक है। यह दोनों चरण का क्या नाम है देख लीजिए। श्वसन की संपूर्ण जो क्रियाविधि है वह दो भागों में संपन्न होता है। एक का नाम है ग्लाइकोलाइसिस और दूसरा का नाम है क्रेब्स साइकिल, ठीक है। क्रेब्स जो है साइंटिस्ट हैं बायोलॉजी का, उन्हीं के द्वारा दिया हुआ यह चक्र है, इसीलिए उन्हीं के नाम से यह क्रेब्स साइकिल दिया गया है। अब ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है इसके बारे में समझेंगे, लेकिन हम लोग जानते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस हो या क्रेब्स साइकिल हो, यह दोनों क्रिया कोशिका के, हम लोग के शरीर में जो मौजूद जो कोशिका है वह प्रत्येक कोशिका में यह क्रिया होता है, इसीलिए इसको कोशिकीय श्वसन भी कहा गया है। श्वसन को हम लोग क्या कहते हैं, कोशिकीय श्वसन भी कह सकते हैं, क्योंकि यह कोशिका के भीतर संपन्न होता है और वहीं पर ऊर्जा उत्पन्न होने का काम होता है, तो इसीलिए इसका कोशिकीय श्वसन नाम दिया गया है। अब इस क्रिया में ग्लाइकोलाइसिस के बारे में अब हम लोग आते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस है क्या। तो ग्लाइकोलाइसिस मतलब होता क्या है इसको समझ लीजिए। तो हम लोग जानते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज, जब ग्लूकोज, ठीक है, विभिन्न एंजाइमों के माध्यम से लास्ट में पायरुविक एसिड या पायरुवेट जब बन जाता है तो यहाँ से यहाँ तक बनने का जो प्रोसेस है, इसी प्रोसेस का नाम है ग्लाइकोलाइसिस। और यह क्रिया जो है कोशिका के जीव द्रव्य, जिसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है, वहाँ क्रिया संपन्न होता है यह ग्लूकोज का विखंडन होने का। तो शॉर्ट में इसको हम लोग समझ लिए कि ग्लूकोज का पायरुविक पायरुवे पायरुविक एसिड में बदलना या पायरुवेट में कन्वर्ट होना ग्लाइकोलाइसिस कहता है, ठीक है। लेकिन यह क्रिया इतना आसान से तुरंत नहीं होता है, इसके लिए तीन चरणों से इसको भी गुजरना पड़ता है। तो वह तीन चरण है क्या, उसको भी शॉर्ट में समझ लीजिए। तो सबसे पहला काम यहाँ होता है, पहले तो इसका परिभाषा समझ लीजिए कि कोशिकाओं के जीव द्रव में ग्लूकोज के निम्नीकरण के फलस्वरूप पायरुविक एसिड का बनना ग्लाइकोलाइसिस कहलाता है। यह जीव द्रव में होता है। अब इसमें तीन स्टेप इसका भी क्या होता है, इसका समझ लेते हैं। तो सबसे पहला है ग्लूकोज जो है वह फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इतना जो प्रोसेस होता है इसका नाम है फॉस्फोराइलेशन। इस यहाँ से ग्लूकोज का फ्रूटो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में बदलना, इसका नाम क्या है, फॉस्फोराइलेशन, ठीक है, इसमें भी बहुत से एंजाइम भाग लेते हैं, ये आपको देखे हुए हैं। उसके बाद इसमें दूसरा स्टेप आ जाता है फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट का टूटना, और यह जो ग्लूकोज फॉस्फेट है टूट करके वह क्या हो जाता है, थ्री फॉस्फोग्लिसरल डिहाइड बन जाता है, जिसको पी जी एल शॉर्ट में कहा जाता है, ठीक है। यह दूसरा स्टेप होता है। और तीसरा इस स्टेप में क्या होता है कि यह जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल डिहाइड जो है वह फिर पायरुवेट बन जाता है, पायरुविक एसिड बन जाता है। तो यह पूरा तीन स्टेप है, ठीक है। तो यह है पायरुवेट अम्ल का बनना, यह तीसरा स्टेप था। अब इसको हम लोग थोड़ा सा शॉर्ट में और समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर होता क्या है, सबसे पहले हम लोग जानते हैं भोजन के रूप में ग्लूकोज लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट को फिर कन्वर्ट करते हुए ग्लूकोज में बदल दिया जाता है। और यह जो ग्लूकोज है वह जैसे ही यह जीव द्रव में पहुंचता है, रक्त के द्वारा कहाँ पहुंच जाता है, कोशिका के जीव द्रव में पहुंचता है। ग्लूकोज जो है हेक्सोकाइनेज नामक एंजाइम की उपस्थिति में यह सब जीव द्रव के अंदर हो रहा है, जितना भी प्रोसेस हो रहा है ग्लाइकोलाइसिस, यह सभी कोशिका के जीव द्रव के अंदर हो रहा है। तो उसी में हेक्सोकाइनेज नामक एंजाइम होता है, वह ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट कर देता है। और इस तरह से ग्लूकोज सिक्स जो फॉस्फेट होता है वह फॉस्फोग्लूकोज आइसोमेरेज एंजाइम की उपस्थिति में वह फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। और जब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन जाता है तो यहाँ पर भी बहुत तरह के चरण होते हैं। और यहाँ पर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है फिर यह भी क्या करता है, एल्डो एल्डोलेज एंजाइम की उपस्थिति में थ्री फॉस्फोग्लिसरल डिहाइड, जिसको शॉर्ट में पी जी ए एल भी कहा जाता है, इसमें टूट जाता है। और जब इसमें टूट जाता है तो यहाँ पर दोनों स्टेप समाप्त हो जाता है। तीसरा स्टेप, स्टेप जो है वह पायरुविक एसिड का बनना है। तो यहाँ पर क्या होता है कि इस चरण में, ठीक है, यहाँ पर जो चरण है इस चरण में क्या होता है कि कई एंजाइम जो हैं उत्प्रेरित अभिक्रियाएं होती हैं, जिसमें लास्ट में अंत में पायरुविक तीन कार्बन है। पायरुविक एसिड क्या है, तीन कार्बन वाला यौगिक है। ग्लूकोज जैसे सिक्स कार्बन वाला यौगिक है, उसी तरह से पायरुविक एसिड जो है तीन कार्बन वाला यौगिक है। देखिए यहाँ पायरुविक एसिड का फार्मूला दिया हुआ है C three H four O three, यह पायरुविक एसिड है, यह तीन कार्बन वाला यौगिक का निर्माण होता है।
तो यह अणु जो है यहाँ पर क्या होता है, कैसे होता है, से समझ लीजिए। तो यह जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड है वह फॉस्फोग्लिसरॉल म्यूटेज एंजाइम और इनोलेज एंजाइम, यह दोनों की उपस्थिति में यह जो है पायरुविक एसिड या पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है। और इन पूरे प्रक्रिया में, ठीक है, यह जो ग्लूकोज है और ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बना, यह पूरे प्रक्रिया में दो एटीपी अणु यहाँ पर इसमें और दो एटीपी यहाँ पर, मतलब चार एटीपी एटीपी ऊर्जा का निर्माण होता है। लेकिन इसमें से दो एटीपी ऊर्जा जो है इस प्रोसेस के कंप्लीट होने में उपयोग हो जाता है, खत्म हो जाता है, और दो एटीपी ही ऊर्जा जो है लाभ के रूप में हमको प्राप्त होता है। अब हम लोग ग्लाइकोलाइसिस समझ चुके हैं। अब क्रेब्स साइकिल जो है इसके बारे में भी हम लोग समझ लेते हैं कि क्या है क्रेब्स साइकिल। तो चलिए समझते हैं। कहता है कि क्रेब्स साइकिल, जिसको शॉर्ट में टीसीए भी कहा जाता है, टीसीए क्यों कहा जाता है इसका भी रीजन आपको हम समझाएंगे कि इसका टीसीए भी क्यों नाम है, ठीक है, तो समझते हैं। लेकिन इसके बारे में समझ लीजिए, क्रेब्स तो बता चुके हैं कि इस चक्रीय पथ का प्रारूप जो है सर हैंस क्रेब्स नामक वैज्ञानिक ने तैयार किया था। और जब पायरुविक एसिड कोशिका की माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में प्रवेश करता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में मैट्रिक्स होता है, उस मैट्रिक्स के अंदर जैसे ही प्रवेश करता है तब उसका ऑक्सीकरण होता है, ठीक है, वहाँ पर क्या होगा, इसका ऑक्सीकरण होगा, क्योंकि ऑक्सीजन वहीं पर होगा। इसके पहले जो है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज का विखंडन होता है, तो यहाँ पर उसका ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप एसेटाइल को एंजाइम ए बनता है। थोड़ा सा यहाँ पर और समझा देते हैं। तो आप जानते हैं कि यह कोशिका है और कोशिका के अंदर में बहुत से केंद्रक है, बहुत से कोशिकांग इसके अंदर होते हैं, और यह सब आपका जीव द्रव्य है, ठीक है। और इसी जीव द्रव्य में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया रहता है, ठीक है। इसी जीव द्रव्य के अंदर में क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया रहता है, और इसी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में मैट्रिक्स होता है, ठीक है। और इसी का उंगली नुमा जो प्रवर्धन इसमें होता है उसको क्रिस्टी कहा जाता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया का जब बड़ा फिगर बनाइएगा तो इस तरह से संरचना देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यह उंगली नुमा जो प्रवर्धन होता है इसको क्रिस्टी कहा जाता है। तो यह माइटोकॉन्ड्रिया जैसे यह ग्लूकोज यहाँ होता है, इसके बाद इसके बाद यह जीव द्रव के अंदर जितना भी है ग्लाइकोलाइसिस जब ये बन जाता है कौन सी, पायरुविक एसिड, तब इसके अंदर में यह प्रवेश कर जाता है। यहीं पर ऊर्जा का निर्माण होता है। इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का सक्रिय स्थल या श्वसन स्थल कहा जाता है, और यहीं पावर हाउस भी इसको कहा जाता है, क्योंकि यहीं पर ऊर्जा का उत्पत्ति होता है, इसलिए इसको पावर हाउस या श्वसन का सक्रिय एक्टिव स्थल है, यहीं पर होता है। तो चलिए हम लोग ये समझ लिए। अब इसी का अंदर में अब होना है ग्लूकोज का ऑक्सीकरण। तो अब समझा दिए कि इसका ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, तो जैसे ही कोश पायरुविक एसिड जो है कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में प्रवेश करता है, प्रवेश करने के बाद इसका यहाँ पर क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, और जिसके फलस्वरूप एसिटाइल कोएंजाइम बन जाता है। अब वो कोसेस को एसिटाइल एंजाइम जब बन जाता है तो बनने के बाद क्या होता है, यह भी क्रिया पायरुविक डिहाइड्रोजन एंजाइम के प्रभाव से बनता है। तो इस एंजाइम जैसे पायरुविक एसिड है, पायरुविक एसिड से एसिटाइल कोएंजाइम है, देख लीजिए यहाँ पर पायरुविक एसिड है, वो पायरुविक एसिड के बाद क्या है, एसिटाइल कोएंजाइम ए बन रहा है। एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है इसको बनाने में जो एंजाइम भाग लेता है उसका नाम है पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम होता है, ठीक है। और इसके बाद यह तो जो को एसिटाइल कोएंजाइम जो है वह दो कार्बन वाला यौगिक है, ठीक है, यह दो कार्बन वाला यौगिक है। और इसके दो अणु जो है माइटोकॉन्ड्रिया में उपस्थित जो होता है oxalo acetyl acetic acid, oxalo acetic acid यह जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर मौजूद रहता है। और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में जो है यह ऑक्जेलो एसेटिक एसिड यह जो है मिलकर छः कार्बन वाला, जैसे एसेटाइल कोएंजाइम है दो कार्बन वाला, ऑक्जेलो एसेटिक एसिड जो है चार कार्बन वाला, और यह दोनों मिल करके छः कार्बन वाला। यहाँ देख लीजिए, आपको कर्व साइकिल को शॉर्ट में दिखा दिया गया। कर्व साइकिल इतना आसान नहीं है, यह बहुत ही लंबा प्रोसेस है। इसमें बहुत तरह के यौगिकों का निर्माण होता है, बहुत तरह के इसमें कार्बनिक यौगिक बनते हैं, लेकिन आपका यह बहुत विस्तृत रूप से नहीं समझाया जा रहा है क्योंकि यह आईएससी का टॉपिक है, लेकिन आपका किताब में थोड़ा सा जिक्र था इसलिए हम थोड़ा सा शॉर्ट में इसको समझा दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कहा है एसेटाइल कोएंजाइम ए और ऑक्जेल ऑक्जेलो एसेटिक एसिड, यह चार कार्बन और दो कार्बन, ये दोनों मिल करके छः कार्बन वाला साइट्रिक एसिड का निर्माण करता है। और इस तरह से यहाँ से कर्व साइकिल एक साइकिल के रूप में, चक्र के रूप में घूमना फिर प्रोसेस होता है। यह प्रोसेस में बहुत तरह के यौगिक बनते हैं, आपको हम बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम बहुत तरह के यौगिकों का जिक्र जो है नहीं कर रहे हैं क्योंकि यह आईएससी का बात है, बीएससी का बात है। तो यहाँ पर देखते हैं कि इसके बाद अभिक्रियाओं का एक चक्र प्रारंभ हो जाता है, जिसमें विभिन्न चरणों में तीन कार्बोक्सिलिक समूह वाले अम्ल बनता है। यहाँ पर क्या है, तीन कार्बन वाले जो है कार्बोक्सिलिक समूह बनता है, और तीन कार्बन वाले जो समूह बनते हैं जिसका नाम है साइट्रिक एसिड, जो कार्बोक्सिलिक समूह तीन कार तीन कार्बोक्सिलिक समूह बनते हैं उसको क्या नाम है, साइट्रिक एसिड, तो यहाँ से मिल करके छः कार्बन वाले साइट्रिक एसिड का निर्माण हो जाता है। और साइट्रिक एसिड जो है फिर आगे बढ़ता है, वो आगे बढ़ते हुए यहाँ पर देखिए ऊर्जा का भी निर्माण होते रहता है, हाइड्रोजन भी उत्पन्न होते रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी उत्पन्न हो रहता है और यही ऊर्जा जो है उत्पन्न होते रहता है, कोशिकीय श्वसन में उपयोग होते रहता है। उसके बाद जब यह आगे बढ़ता है तो अल्फा केटोग्लूटेरिक जो है एसिड का निर्माण होता है और यह जो कल निर्माण हुआ यह पांच कार्बन वाला यौगिक भी बनता है। तो इसमें क्या होता है कि तीन कार्बन वाला जो है कार्बोजाइलिक एसिड बनता है, इसीलिए इसका नाम है तीन के चलते ट्राई कार्बोजाइलिक एसिड, ठीक है, इसलिए इसका नाम है शॉर्ट में T C A, tri carboxylic acid. तो यहाँ कार्बोजाइलिक एसिड का निर्माण हो जाता है, इसलिए इसका चक्र का नाम है टी सी ए। इस चक्र में क्या है, हाइड्रोजन परमाणु भी उत्पन्न होते हैं। इस चक्र में क्या है, हाइड्रोजन परमाणु उत्पन्न होते हैं, उन्हें एन ए डी, उन्हें क्या करते हैं, एन ए डी। एन ए डी मतलब क्या, निकोटिनामाइड जो होता है, निकोटिनामाइड, इसको शॉर्ट, इसको फुल फॉर्म कर सकते हैं, निकोटिनामाइड एडेनाइन डाई न्यूक्लियोटाइड कहा जाता है। और यह क्या करता है कि यह हाइड्रोजन को ग्रहण कर लेता है और कर करके एन ए डी एच टू बना देता है, ठीक है। और यह एन ए डी एच टू जो है कि ऑक्सीकरण से ऊर्जा उत्पन्न होता है और इस ऊर्जा को फॉस्फेट सोख लेता है और इस तरह से ए डी पी में यह जो है इसमें जो ऊर्जा उत्पन्न होता है वह ऊर्जा ए डी पी में मिल करके ए डी पी में एक फॉस्फेट मिल जाता है और मिलने के बाद यह ए टी पी बन जाता है और ए टी पी में बदल जाए। यह सभी प्रक्रिया जो है माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर संपन्न हो रहा है। तो इस तरह से इस पूरे प्रक्रिया में, यह जो पूरा प्रक्रिया है, इस पूरे प्रक्रिया में क्रेब्स चक्र में 36 एटीपी ऊर्जा उत्पन्न होता है। और इस ग्लाइकोलाइसिस में बोले थे कि दो एटीपी ऊर्जा उत्पन्न होता है और इस तरह से दोनों मिला दीजिएगा तो कितना होगा, 38 एटीपी ऊर्जा उत्पन्न होता है। तो इस तरह से यहाँ पर टोटल 38 एटीपी ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। हीमोग्लोबिन मानव में ऑक्सीजन तथा सी ओ टू का परिवहन में कैसे योगदान देता है, इस टॉपिक को आज हम लोग समझने वाले हैं। तो मानव में ऑक्सीजन और सी ओ टू का परिवहन जो है रक्त के माध्यम से होता है और रक्त में जो हीमोग्लोबिन है वह किस तरह से भूमिका निभाता है इसको परिवहन में, इस टॉपिक को हम लोग आज समझेंगे।
तो हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन क्या है समझ जाते हैं पहले। तो हम लोग जानते हैं कि जो रक्त है, ब्लड है, ब्लड में आरबीसी लाल रक्त कण पाए जाते हैं और इसी के अंदर एक प्रकार का परिवहन प्रोटीन, परिवहन प्रोटीन यह जो हिम है उसका नाम है हीमोग्लोबिन। यह हीमोग्लोबिन क्या है? प्रोटीन है। तो एक प्रकार का हीमोग्लोबिन जो है यही परिवहन प्रोटीन होता है जिसको हम लोग हीमोग्लोबिन कहा जाता है। और यही हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड के परिवहन में हेल्प करता है। यह हेल्प कैसे करता है इसे समझ लीजिए। तो हीमोग्लोबिन जो है दो तरह के चीज़ों से बना हुआ है, हेमो और ग्लोबिन। ठीक है, हेमोग्लोबिन क्या है? हेमोग्लोबिन जो है दो तरह के इसमें घटक हैं, एक का नाम है हेमो और एक का नाम है ग्लोबिन। हेमो में क्या होता है कि हेमो जो है खून जितना हंड्रेड परसेंट जो खून है उस हंड्रेड परसेंट में से यह पाँच परसेंट है और पचान नाइन्टी फाइव परसेंट जो है ग्लोबिन है। तो हीमो क्या होता है इसको समझ लीजिए। हीमो मतलब जिसमें आयरन का अंश हो, तो आयरन इसको कहा जाता है, आयरन पोरफायरिन कहा जाता है। ठीक है, इसको क्या है, यह जो हीमो, हीमो है वह हीमो जो है आयरन पोरफायरिन, ठीक है, इससे बना होता है। इसमें लोहा के परमाणु मौजूद होते हैं और इसमें लोहा के चार परमाणु रहता है। एक ही मतलब लोहा जानबे करते हैं फेरस, तो इसमें लोहा के चार परमाणु जो है इसमें मौजूद रहते हैं। इसी चार परमाणुओं से मिलकर के हीमोग्लोबिन बना होता है। अब इसमें हीमो जो है हुआ, अब ग्लोबिन जो ये घटक दूसरा घटक है जिसमें पंचानवे परसेंट रहता है और यह जो है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड यह दोनों के जोड़ने में सहायता करता है। ठीक है, इसको जो है हीमोग्लोबिन के साथ, हीमोग्लोबिन के शॉर्ट में एच बी बोला जाता है, तो ऑक्सीजन इसके साथ भी जुड़ता है, ये भी इसके साथ जुड़ता है। अब कैसे कैसे जुड़ करके और कैसे हम लोग के शरीर के अंदर में पहुंचता है, फिर शरीर से बाहर कैसे चला जाता है, इसके बारे में अभी हम आपको यहाँ पर समझाने वाले हैं। तो चलिए देखिए, बहुत अच्छा से समझिए अब क्या होता है इसे देखते हैं हम लोग। अब हम लोग जानते हैं कि हेमोग्लोबिन जो है इसमें लोहा के चार परमाणु होते हैं, इसलिए ऑक्सीजन के इसमें क्या होगा, चार परमाणु इसके साथ जुटेगा। ऑक्सीजन का कितना परमाणु जुटेगा, चार परमाणु। तो दो परमाणु पहले जुट जाता है और इस तरह से हीमोग्लोबिन यह बन जाता है। ठीक है, तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के दो परमाणु से जुड़ जा बनता है और एच बी ओ टू बना देता है। लेकिन यहाँ हीमोग्लोबिन में चार गो फेरस होता है, इसलिए अभी दो ही ऑक्सीजन जुटा हुआ है। इसमें अभी क्या होगा, और दो ऑक्सीजन अभी जुटेगा, इसमें जो है दो ऑक्सीजन और जुटेगा और इस तरह से आपका यह क्रिया जो है एच बी ओ फोर बन जाएगा, जिसको ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहा जाता है। इसको हम लोग क्या कहेंगे? ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है। और जब ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है, यह सब कहाँ हो रहा है? फेफड़ा के अंदर हो रहा है, ठीक है। जैसे ही रक्त जो है हृदय से होते हुए फिर फेफड़ा में पहुंचता है शुद्ध रक्त, वहीं पर ऑक्सीजन जो है इसके साथ जुट जाता है। और सीरा धमनी के माध्यम से, जानते हैं कि दो गो हम लोग के शरीर में है नस ब्लड को लेने वाले, एक धमनी और एक सीरा। तो सीरा से तो अशुद्ध रक्त बहता है और धमनी से शुद्ध रक्त बहता है, ठीक है। तो यह धमनी के माध्यम से यह जो है हिम ऑक्सी हीमोग्लोबिन यह होते हुए कहाँ पहुँच जाता है? माइटो कोशिका के अंदर। और जैसी कोशिका के अंदर पहुँचता है, और कोशिका के अंदर में फिर कौन है? यह माइटोकॉन्ड्रिया है। और उसी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो है मैट्रिक्स होता है और वहीं पर यह पहुंच जाता है। और जैसे ही यह कार्बोजाइलिक ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पहुंचता है, यहाँ कोशिकाओं में क्या है, ऑक्सीजन का दबाव कम हो जाता है। और कम होने के चलते यह जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन था, यह ऑक्सी हीमोग्लोबिन जैसे ही यह दबाव कम हो जाता है ऑक्सीजन का, यह टूट जाता है। और टूट करके क्या बना देता है, ये जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन था यह यहाँ पर टूटता है और टूट करके ऑक्सीजन अलग हो जाता है और जो इसमें है इससे फिर यहाँ टूटता है और टूट करके आपको हीमोग्लोबिन अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन अलग हो जाएगा। यह जो दोनों ऑक्सीजन था यह ग्लूकोज के ऑक्सीकरण में क्या होता है, यूज होने लगता है। और जब ऑक्सीकरण यहाँ पर ग्लूकोज का जब ऑक्सीकरण हो जाता है तो ऑक्सीकरण होने के फलस्वरूप क्या होगा, इसके अंदर जब ग्लूकोज है ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो ऑक्सीकरण होगा तो क्या बनेगा ऑक्सीकरण के बाद, यानी ग्लूकोज है C six H twelve, C six H twelve O six और प्लस ऑक्सीजन, यह मिलकर के क्या फिर बना देता है, कार्बन डाइऑक्साइड एच टू ओ और यहाँ पर छत्तीस ए टी पी एनर्जी मुक्त हो जाता है। यह जो कार्बन डाइऑक्साइड है यहाँ फिर यहाँ पर क्या करता है, जो यह हीमोग्लोबिन अलग हो गया था और यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड जो उत्पन्न हुआ है यह दोनों आपस में मिल जाता है और मिल करके क्या बना देता है, फिर यहाँ पर जुट जाता है, मतलब हीमोग्लोबिन और कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यह दोनों मिल जाता है और एच बी सी ओ टू बना देता है, मतलब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना देता है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है। और जैसे ही कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, यह रक्त के माध्यम से शरीर के अंदर जो रक्त है वहाँ से हीमो तो यहाँ से फिर रक्त के माध्यम से, रक्त मतलब शिरा के माध्यम से, रक्त के माध्यम से फेफड़े तक पहुँच जाता है और उससे अलग होकर फिर यहाँ पर जैसे ही यह फेफड़ा में पहुँचता है, शरीर के अंदर जो फेफड़ा है वो फेफड़ा के अंदर जैसे ही पहुँचता है, शिरा के माध्यम से यहाँ पहुँच जाता है। पहुँचने के बाद यह, ठीक है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जो है यह दो भाग में टूट जाता है, ठीक है, और टूट करके एक तरफ हीमोग्लोबिन हो जाता है और एक तरफ कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है। यह कार्बन डाइऑक्साइड जो है नाक के माध्यम, नासिका के माध्यम से फिर शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस तरह से हम लोग के शरीर में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। और यह जो अलग हीमोग्लोबिन है फिर उसी तरह से ऑक्सीजन लेता है, फिर उसके साथ ही जुड़ करके, है ना, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। और इस तरह से प्रोसेस शरीर के अंदर कंटिन्यू होते रहता है। तो यहाँ पर यह है, इसको हम लोग नोट्स के रूप में यदि देखते हैं कैसे लिखाएगा, चलिए देखिए। तो उसी को देखिए यहाँ नोट्स के रूप में बना दिया गया है ढंग से। मानव के फेफड़े में अनेक कूपिकाएं एल्वोली, कूपिकाएं मतलब क्या है, एल्वोली, देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। यह फेफड़ा है और फेफड़ा के अंदर में जो यह देख रहे हैं बेलून लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसी को जूम करके देखिएगा तो इस तरह से बड़ा बड़ा बेलून लाइक स्ट्रक्चर है। इसी के अंदर में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड रहता है भरा हुआ। जैसे जैसे यूज होता है वो ऑक्सीजन अंदर जाता है रक्त के माध्यम से, रक्त के माध्यम से शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचता है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड आता है इसके माध्यम से फिर शिरा के माध्यम से फिर फेफड़ा में जाता है, फेफड़ा के माध्यम से फिर शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो यही है कूपिका एल्वोली, ठीक है। तो इसी के बारे में हम बोल रहे हैं। प्रत्येक कूपिका पर रुधिर कोशिकाओं का क्या होता है, जाल होता है। देखिए जितना भी कूपिका है उसमें देखिए रक्त कोशिका का क्या है, देखिए रेड और ब्लू है। रेड वाला जो है धमनी है और ब्लू वाला जो है शिरा है, ठीक है। तो यह कहाँ इसका पूरा जाल बिछा होता है और इसी के माध्यम से, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का परिवहन होते रहता है। तो जाल बिछा होता है। इन कोशिकाओं में प्रभावित होने वा, प्रवाहित होने वाली रक्त जब कोशिकाओं के संपर्क में आता है तो कोशिका में उपस्थित ऑक्सीजन विसरण द्वारा हीमोग्लोबिन से मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। अभी तुरंत समझाए थे, ठीक है। और इस प्रकार ऑक्सीजन एच एच बी मतलब हीमोग्लोबिन के माध्यम से पूरे शरीर में वितरित हो जाता है। ऑक्सीजन को उपयोगी स्थल, उपयोगी स्थल मीन्स कहाँ, माइटोकॉन्ड्रिया तक पहुंचाकर यह पुनः हीमोग्लोबिन बन जाता है। ऑक्सीजन अलग कर देता है, हीमोग्लोबिन अलग हो जाता है। ग्लूकोज, फिर वहाँ ग्लूकोज का ऑक्सीकरण से उत्पन्न जो CO2 होता है फिर हीमोग्लोबिन से मिल जाता है और कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। जब यह फेफड़े की कोशिकाओं के संपर्क में आता है तो CO2 कूपिकाओं में भरे वायु में विसरित हो जाती है। विसरित मतलब डिफ्यूज हो जाती है। यहाँ से CO2 नासिका द्वारा, नाक का जो छिद्र हुआ, नासिका द्वारा स्वतः बाहर निकाल दिया जाता है। और इस तरह से यह हिंदी में हो गया, इसी को इंग्लिश में भी लिख दिया गया है, समझ लिए। There are millions of alveoli in the lungs. Through the simple process of diffusion, oxygen enter into blood contain in, in the blood vessels present in the wall of the alveoli. Alveoli के ऊपर देखा भी कि बहुत सा क्या है, ब्लड वेसल्स है। Haemoglobin takes O2 and goes away to different parts of the body through the blood. It release oxygen and loads CO2, after which it come back to lungs. In alveoli is release CO2 which diffuse out and exhaled when lungs contract. Oxygen, ठीक है, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन मिलकर के ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना दिया, और CO2 और हीमोग्लोबिन मिलकर के कार्बो, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन गया। तो इस तरह से यह ऑक्सीजन का परिवहन और CO2 का हो जाता है। अगला टॉपिक देखिए, अगला टॉपिक है गैसों के अधिकतम विनिमय के लिए मानव फुफ्फुस। मानव फुफ्फुस मीन्स कुपिकाएं, एल्वोली, ठीक है, मानव फुफ्फुस, इसी को फुफ्फुस कहा गया है, एल्वोली को, ठीक है। तो मानव फुफ्फुस या कुपिकाएं का अधिकतम क्षेत्रफल अभिकल्पित कैसे होता है, इसी के बारे में है। माने लंग्स या alveoli design to maximise the exchange of gases, ठीक है। यह एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, NCERT का बुक का क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को समझते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि कूपिका का आकार क्या है, गुब्बारा की तरह है, बेलून लाइक का स्ट्रक्चर है, ठीक है। कूपिका क्या है, बेलून लाइक का स्ट्रक्चर है। तो हम लोग जानते हैं कि कूपिका का आकार जो है गुब्बारे की तरह होता है और कूपिका पतली भित्ति की बनी होती है और तथा रुधिर वाहिकाओं से ढकी होती है। हम लोग जानते हैं कि कूपिका जो है पूरा ब्लड वेसल से यह पूरा चारों तरफ से ढका हुआ होता है, ऑक्सीजन को लाने के लिए और कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ से ले जाने के लिए, निकालने के लिए। तो यह कूपिकाओं का जो है जाल बिछा होता है और यह कूपिकाओं जो है रुधिर वाहिनियों से ढकी होती है और कूपिका फेफड़ों के सतही क्षेत्रफल बढ़ाता है, जिसमें ऑक्सीजन गैस जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस आ आकर के इसमें क्या होता है, इसका क्षेत्रफल को बढ़ाते जाता है, ठीक है। और यह क्षेत्रफल इतना बड़ा हो जाता है कि यहाँ का क्षेत्रफल एरिया जो है यदि उसको देखा जाए तो बहुत बड़ा एरिया हो सकता है, ठीक है। 80 वर्ग मीटर तक का एरिया इसके अंदर बन सकता है यदि इसको वॉल्यूम निकाला जाए तब, ठीक है, तो सतही क्षेत्रफल जो है इसका एरिया निकालने के बाद कहता है कि उपयुक्त क्षेत्रफल बढ़ाता है, जिससे गैसों का आदान प्रदान जो है आसानी से रक्त और वायु के बीच होता है। ठीक है, इसी को इंग्लिश में भी लिख दिया गया है, alveoli are balloon like structures. Alveoli increase the surface area of lungs through which exchange of gases take place. Inner wall of the alveoli contain blood capillaries and exchange of gases easily take place between the blood and air. ठीक है, तो इस तरह से इसका हवा के आने से इसका सतही क्षेत्रफल बढ़ जाता है और बढ़ने के बाद गैसों के आदान प्रदान में आसानी हो जाता है। तो यही कूपिका है, बैलून लाइक स्ट्रक्चर, इसी के बारे में आपको यहाँ पर कहा जा रहा था। और इसकी संख्या जो है फेफड़ा के अंदर बहुत ही होती है, इसकी संख्या जो है मिलियन में होती है, इसलिए इस और यह मिलियन में जितने भी हैं यह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के ग्रहण में हेल्प करते हैं। यहाँ पर उसका स्टोर करने का काम फेफड़ा के अंदर कूपिका एल्वोली करता है। अगला टॉपिक है कि स्थलीय जीव। स्थलीय जीव मतलब पृथ्वी पर रहने वाले जो जीव हैं, मनुष्य है, जितने तरह के जानवर हैं स्थल वाले, ऑक्सीजन प्राप्त करने में जलीय जीव से, जलीय जीव मतलब एक्वेटिक एनिमल से अधिक लाभप्रद स्थिति है। ठीक है, स्थलीय जीव को सांस लेना आसान हो है, ठीक है, जबकि जलीय जीव को सांस लेने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। ठीक है, या यह श्वसन क्रिया बहुत तेजी से करते हैं। इसको इंग्लिश में the rate of respiration in aquatic organism faster than terrestrial organism. ठीक है, स्थलीय जीव। तो इसका मेन रीजन क्या है, तो हम लोग जानते हैं कि जलीय जीव जल में रहता है और जल में क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा कम होता है। जल में जरूर है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिल करके जल बना हुआ है, और इस जल में क्या होता है, ऑक्सीजन जो है कम मात्रा में होता है, और कम मात्रा में होने के चलते ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए मछलियाँ हैं या जल में रहने वाले जो जीव हैं वह तेज़ी से ऑक्सीजन प्राप्त करने के लिए श्वसन का जो रेट है, स्पीड है, वह बढ़ा देते हैं ताकि अधिक से अधिक ऑक्सीजन प्राप्त हो जाए, और इसलिए वह तेज़ी से श्वसन क्रिया करते हैं। लेकिन जो स्थलीय जीव हैं वा-, वातावरण में, वायुमंडल में ऑक्सीजन क्या है, बहुत ही अधिक मात्रा में मौजूद है, इसलिए स्थलीय जीव यदि धीरे-धीरे भी श्वसन करता है तो उसको पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन धीरे-धीरे श्वसन करने पर भी मिल जाता है। इसलिए श्वसन की दर जो है स्थलीय जीव में थोड़ा स्लो होता है जलीय जीव की अपेक्षा। तो उसी को यहाँ देखिए लिख दिया गया है आंसर में।
कि जलीय जीव जैसे मछली आदि गलफड़ों या त्वचा से जल में घुलित ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, जिसकी मात्रा जल में बहुत कम होती है। अतः जलीय जीव में श्वसन दर अधिक तेजी से होता है। वही बता दिया कि जल में क्या होता है, जल कम है इसलिए इसको जलीय जीव श्वसन के लिए उसमें उसका स्पीड जो है बढ़ जाता है। अब स्थलीय जीव के बारे में देख लीजिए क्या लिख दिए हैं। स्थलीय जीव पर्याप्त ऑक्सीजन वाले वातावरण से फेफड़ा द्वारा ऑक्सीजन लेते हैं। यह धीमी गति से सांस लेने से ही उनकी ऑक्सीजन की आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है, ठीक है। और इस तरह से उनका स्थलीय जीवों के लिए श्वसन करना लाभप्रद हो जाता है। अब इसको इंग्लिश में भी लिख दिया है, लिख दिया गया है, क्या लिखा हुआ है देख लीजिए। The amount of oxygen in air is more compress comparison to oxygen soluble in water, hence the aquatic organism res, respire, respire faster for oxygen. Faster respiration is not required for terrestrial due to presence of enough oxygen in the air. तो इस तरह से उसी का हिंदी का इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, ताकि दोनों तरह के स्टूडेंटों को फ़ायदा हो सके, इंग्लिश भी पढ़ने वाले और हिंदी भी पढ़ने वालों के लिए। तो इस टॉपिक के अंतर्गत आज हम लोग इतना ही समझ रहे हैं। अगला टॉपिक में हम लोग पदार्थों का परिवहन हम लोग के शरीर में कैसे होता है, ठीक है, वह पेड़ पौधा में या जंतुओं में उसके परिवहन TRANSPORTATION के बारे में हम लोग आगे वाला टॉपिक में जानेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।